हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, और अगर नहीं तो हो जाएंगे, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दूध के साथ किन चीज़ों को हमें कभी भी नहीं लेना चाहिए। देखिए, वैसे तो हम सब जानते हैं कि दूध एक पौष्टिक आहार है जिसमें प्रोटीन, कैल्शियम, मिनरल, विटामिन्स और ढेर सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। दूध ना केवल हमारी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करता है, बल्कि हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। इसलिए बड़ों से लेकर बच्चों तक सबके लिए ये जरूरी होता है। पर कुछ लोगों को दूध पीना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, तो वो दूध के साथ थोड़ा एक्सपेरिमेंट करते हैं और उसे हेल्दी बनाने की कोशिश करते हैं। इस चक्कर में कभी-कभी कुछ लोग एक ऐसा कॉम्बिनेशन डेवलप करते हैं कि दूध फायदे की जगह नुकसान करता है। तो चलिए आज हम जानते हैं कि वो कौन सी चीजें हैं जो दूध के साथ हमें कभी भी ऐड नहीं करनी चाहिए। तो बिना देर किए करते हैं शुरू से शुरू। तो नंबर वन पे आती हैं बेरीज। बहुत सारे लोग स्ट्रॉबेरीज, चेरीज, ब्लूबेरीज वगैरह मिलाकर शेक्स बनाते हैं। ये पीने में तो बहुत अच्छे लगते हैं, पर हमारे सिस्टम के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं होते और कई बार एलर्जीज का कारण भी बनते हैं। इसलिए दूध के साथ बेरीज कभी भी नहीं लेनी चाहिए। अगर लेना ही है तो दूध और बेरीज के बीच कम से कम दो घंटे का डिफरेंस रखिएगा ही, ताकि बेरीज और दूध दोनों का आपको फायदा मिल सके, नुकसान नहीं। इसके अलावा नंबर टू पे आते हैं खट्टे फल और खट्टी चीजें। कई लोगों की आदत होती है कि वो ब्रेकफास्ट में ओट्स में, सीरियल्स में या म्यूसली वगैरह में खट्टे फल यूज कर लेते हैं, जैसे कि अनानास, संतरा या किसी तरह की बेरीज वगैरह। तो इन्हें भी किसी भी कीमत पर आपको दूध के साथ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा दूध के साथ खट्टी चीजों को भी अवॉइड करना चाहिए। कई लोगों की आदत होती है कि वो ब्रेकफास्ट बड़ा हेल्दी बना लेते हैं, कोई हेल्दी सा पराठा या स्नैक बना लेते हैं, उसके साथ दूध लेंगे और साथ में कोई अचार या फिर चटनी ले लेते हैं। तो इस तरह की खट्टी चीजों को भी आपको पूरी तरह से अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि खट्टी चीजों में अक्सर विटामिन सी या फिर साइट्रिक एसिड मिलता है, जो कि दूध के साथ एक खराब कॉम्बिनेशन फॉर्म करता है, जो कि आपकी हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है और ना ही आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। तो इन चीजों को आपको दूध के साथ कभी भी नहीं लेना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है दूध के साथ दही का कॉम्बिनेशन। दूध और दही जब एक साथ मिलते हैं तो ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पर बहुत बुरा असर डालते हैं और इससे पेट में दर्द और गैस जैसी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो दूध और दही को कभी भी एक साथ मिक्स ना करें। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है दूध के साथ मीट का। कुछ लोगों को नॉनवेज खाने के बाद दूध पीना पसंद होता है। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आज से ही इस आदत को तुरंत छोड़ दीजिए, क्योंकि दूध और मीट दोनों प्रोटीन से बने होते हैं और जब आप इसका इंटेक साथ में करते हैं तो इसे डाइजेस्ट करने के लिए आपकी बॉडी को ज्यादा डाइजेस्टिव जूस रिलीज करने पड़ते हैं। इससे एसिडिटी की प्रॉब्लम बढ़ जाती है और आप जानते हैं कि एसिडिटी की प्रॉब्लम अपने साथ कई सारी और प्रॉब्लम्स को भी लेके आती है। तो इस कॉम्बिनेशन से बच के रहिएगा।
नेक्स्ट कॉम्बिनेशन है दूध के साथ शहद का। वैसे तो हम सब जानते हैं कि दूध भी हेल्दी है और शहद भी, लेकिन दूध को शहद के साथ लेने पर कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि शहद को कभी भी तेज गर्म दूध में नहीं डालना चाहिए। इससे शहद की प्रॉपर्टीज लूज हो जाती हैं और वो टॉक्सिक यानी कि जहरीला हो जाता है। इसलिए शहद को अगर आप दूध के साथ लें तो हमेशा गुनगुने या फिर ठंडे दूध में ही डाल के लें। तो फ्रेंड्स, इन छोटी-छोटी मगर मोटी-मोटी बातों का जरूर ध्यान रखिएगा ताकि आपको दूध के सारे फायदे मिल सके। I hope मेरी बात आप तक पहुंची होगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बेशक कितने भी व्यस्त रहिए।